मैं भुरी सिंग डिस्टर प्रेडेंट शिवसना बाला साव ठाकरे रियासी और साथ आल पार्टी एस्टेशन के जनल सेक्टरी डिस्टर रियासी मेरे साथ महिला प्रेडेंट मेंशिस संतोष कमारी शिवसना रियासी साथ में वो आल पार्टी एस्टेशन के महिला बाइस प मीडिया जो वारता हम लोग जहां आज कर रहे हैं यह मैं श्री मनीशानी राजिय पुर्मुख जो हमारे हैं उनके अदेश के अनुसार जहां कर रहे हैं मैं सबसे पहले स्टेट समाचार का दीपक का और साथ मैं दीपक के जो केमरा मेन हैं और रियासी के जीतने भी हमारे जो मीडिया बंदु भाई हैं जैसे के रहुल जी अंचल जी और भलवीर जी यह हमारा वाक्य हम लोगों को ये लगा है कि हमारे हिंदोस्तान का जो फोर्स फिलर जो है मीडिया उनकी बदोलत हम जे माइनिंग का जो हमारा जो इशू सा और रेट कम रिवाइज रेट का था ये उन्होंने बाकाइदा आई की सेल गवर्णर हाउस तक पुचाया जिसके जिसके बाद जहांके एक सेंट्रली तरीके से हमारे मानिये श्री मनोज सीना जी ने इसका फैंसला लेते हुए और इसको एक सेंट्रलाइजेशन रेट को कर दिया गया है रेट क्या किया है कैसे किया है वह तो notification हमने नहीं मिला है लिए के द्वारा हिए हम लोगों को एक पता चला था वीडियो मीडिया के द्वारा को ति लेक़ी के अंदर अभी तक फ़्फी जो डेसी शर हैं अमारे और सिलेंदर जी वह उनको महां पे नियूत किया गया है तो शायद वहां जल्दी अच्छे अश्छ अफसर है और पहुत ऑफसर पा सिर्छ मेन होट Nós सीक्टी पेच्टिन जारी कर देंगे रियासी में में कर दि गई हैं पर क्रचल कमारे रियासी में हो जाएंगी हमें अमेध है इसमें इसमें सबसेày बड़ा जोगदान जो अंडूलनक सबसे बड़ा जो अंदोलन का हमारे प्रेडेंट थे आल पार्टी एस्टेशन शरीट संसार सिंग नहाइती शरीप और नहाइती अच्छे और इमानदार और बहुत बहुत बढ़िया उन्होंने हम लोगों को सजोग दिया हमारी आल पार्टी एस्टेशन सरफ पैंचे करूँगा पर उससे पहले में जो हमारे अंदोलन कारी सपाई थे जिन्होंने आल पार्टी एस्टेशन में अपने नाम करवाया था उनका मैं एक एक करके पहले सबसे पहले दुनके अपने दिल की घराईयों से मैंने का हारदी सवगत करता हूं और यह कहता हूं कि यह उनको बहुती कटी हुए धूप में और रोड में बैट करके और कहीं बार वहां अंदोलन किया गया सबसे पहले हमारे शीरी संसार सिंग्जी थे जो के सरपैंचे कंथान को प्रेइडन थे हमारे इस आल पार्टी एस्टेशन के और इसके बाद आशिनी कुमार जी शर्मा थे एन्शी के सीनियर लिडर जो बाइस परेडन थे हमारे रॉल्पसांटि सिर्फि एटिरीर जो कंघरेंट के जनर सेक्टरी थे मैं सलफ .. बहुरी सिंग डिस्टे के अंदर नंबर एक अलताव जी हैं मैं उनको भी दिल की घराईयों से पुना फिर से सलूट करता हूं कि बहुत बड़िया सर्पेंच है और बलवा इसमें थे मोहिंदर सिंग जी जो 25 सर्पेंच सलाल के थे ये 22 चेर्में थे समित कुशलिया देवी जी अपनी पार्टी की जो के आज कल कल मुझे बताया गया कि वो जमू डिविजन की जनरल सेक्टरी है अपनी पार्टी के उन्होंने भी कड़कती हुई धूप में बहुत ज़्यादा इसके अंदर लिया साथ में संतोष कमारी जो ज महला दुर्गा इन्होंने बहुत जबरदसती तरीके से हमारा संजोग दिया आल पार्टी की और साजन वाहनों जो सरपैंच थी अंधंसाल की उन्होंनें भी काफी महिला जनर्री सेक्टरी थी हमारी आल पार्टी इस्टेशन की इन्हों नों भी काफी सजोग दिया, शाम सिंग थे, सरपैंच दी, पंचायद बक्ता के, बंसी लाल से सरपैंच, पंचायद सेरा कोटला के, जौन मुहमद सरपैंच थे, थुरू के, एजी के, मुहमद फ एक्स्पोज करेंगे कि उन्होंने क्या गलती किया है आशो कमार सरपेंच थी डिस्टिक के दमल के मुहमद मुस्ताक सरपेंच थे जुड़ा के और इन्होंने भी इनकी थोड़ी शकायत आई थी बाकी तो सब लाल सिंग्ची चोधरी थे सरपेंच परसूल के नर्याना के नर सेकंड टाइम में जो हुआ था अंदोलन उसके अंदर इनको भी काफी लोग आये थे और अजाज साव नहीं आये थे उसके लिए हमें खेत है जगदीशी से बीजे पी के सेक्टरी थे सुनील मद्याल सलाल कोटली के सोशल एक्टिविट थे शाम सिंग एक्सर पैंच के पैंच थे जो गूल व्लाग के पैंच थे माहर सिंग जी कंथान के तर शोचल वर्कर आये Benn II के भी के वरकर ते ग्रांपोट से ते वह की取्री थे यह कं थान के थे बीजे पी वरकर थे इसके लावा हमारे जो सादू सेंद्ध जो सयकर न में आये थे वह भी इसमें भारी मातर रहे हमारी जो थिए से सादू सादू सेंद्ध लिडर से 42 से कर llev में नहीं हम लोग शाहिए उह हमने कल पता लगा है कि इनके लिए और्लग के वज़ा से वो शामल नहीं हुए जिसके लिए के पबली को पबली को बहुत यागुरुत होना पड़ेगा अब दोजार बाइस एलेक्षिन आगे से पैंच पैंच जिसकी भी लेक्षिन आती है उसके लिए मैं पबली को एक दोनों हाथ से रिक्वेस्ट करना चाहूंगा कि अपने सेलफिश के चक्र देशा लीडर को ना अपना है जो के हमारी डवल्मेंट की धजिया उड़ जाए सबसे पहले तो ठाकरा कोट के अंदर था हमारे अबदर्शी जी जो डीडी सी के चेर्में थे उन्होंने इस अंदोल में जरूर आना चाहिए था लेकिन वो भी वह अबसेंट पाएगे अल्मोर्ट सरपैंच एक हमारे संजीव जी थे वो इसमें जरूर आये हैं और बाकी हमारे जो पंचाई तसी ठाकरा कोट के और भी अपने केवल सिंग जी अर्जिंदर सिंग जी है जो बीडी सी ठाकरा कोट के थे वो भी हमें वहां नहीं देखे चिके कारण वहां पर नहीं आए यह अगर आने वाले समय में इस तरह से अगर पब्लिक ने फिर से अगर गलती किया तो मेरे को लगता है कि वो दिन दूर नहीं है अभी मैं कुछ ऐसा आदमियों का एक्सपोज करूंगा जो लोग जिन लोगों ने मेरे में गया था उदर कंथान में उपर गे थे अनस में गे थे हम वूस आलाके में मेरे को जीतने वह पबलिक मिला पांच तरी को में विजिट virt किया वहां से मिला कि यह लोग जो लोग नहीं आया उनका का था उनके रीजिन्स क्या ते तो उन पब्लिकों ऑंकि जो स्टेट्मेन्ट है बाकी इसके लिए इसके लिए जो एडमिसेशन है जहां अगर जो हमारे विजिलेंस है वो इसकी उनक्वारी कर सकते हैं कि फैक्स क्या थे और चलो मैं पब्लिक की वाज में गरीब की वाज बनके मैं चलता हूं और मैं गरीब की ही सुनता हूं गरीब के ही काम करता हूं मैं धाई साल से गरीब क ना मैंने ठेकेदारी माईनी के लिए ना मैंने टूल पलाजा के लिए ना मैंने इसके लिए किसी की भी ठेक अधारी मैंने आज तक नहीं लिया है और ना मैंने जितना भी मेरे जो पैंशन से होता है मैं उसी से गुजारा करता हूं और उसी से चलता हूं उसी देश अच्छा यह जो मैं एक्सपोज करने जा रहा हूं इन लोगों को पता नहीं पबलिक की यह वाज थी है नहीं लिया है यह तो मंदर में हिंदू है तो मंदर में मुसलमान है तो अटा के बता सकते हैं कि उन्होंने लिए हैं के नहीं लिए हैं कुछ लोग जो ना आने के कारणे सर्पैंच जी बाल किशिन जी 55 हंदरे में अपनी पार्टी गहीं उन्हें ने बुला है कि उनको चार गाड़ियां फ्री में दी गई थी कंटेक्टर जो है के बीजेपी के रमन जी की तरसे फिकीर बर फिक रख कंटने soutar एन को दो गाड़ी ती परकाश जो ऊपर है। इनको एगाड़ी सर्पैंच मुस्ताक जो खुड्डा के हैं उनको भी चार गाड़ीएं दिये थे। से फरुक थनोल के बीजेपी के कंटेक्टर जो रमन जी ने इनको अपना काम जो कंटन से लेकर के क पोडिये तक है, उनको वो दिया गया है, और सबसे लास्ट में सर्पेंच जो केवल सिंग जी है, हमने सुना है कि उसकी तीन जेसीपी बहां पे लगी है, वो नहीं, तीन जेसीपी का आप मान लिए कि अगर डेल लाक भी लाक भी होता है, तो कि साड़े चार लाक होता है, तो वो क्यों आएगा, वो जनता की बात को क्यों सुनेगा, वो जनता की बात को नहीं सुनेगा, क्यूंकि उसका जो के रोजी रोटी खत्म हो जाएगा, ये तो मैं तो चाहता हूँ, तो यह ह compared to, थे उसके भी उन्होंने कोई संजोग नहीं किया जो संजोग नहीं किया लोगों को चंद जेक लोग जो हैं जो कोंगे गुन गाते हैं वो गुन गाने का कारण है कि पूरे लीडर्शिप में उन्होंने कहीं के काम किये हैं तो उसके कारण वो उस अलाके के जो लोग हैं वो ब करने वाला होगा जहां वो किसी तरह की गलत कार्य करने वाले का हम आवाज उठाएंगे हम गरीब की आवाज उठाएंगे चाहिए इसके लिए हमें कोई भी करवानी देना पड़ेगी वह हम देने के लिए त्यार है इसके बाद स्तंबर 2020 के अंदर यह माईनी का जो अलाटमेंट हुआ था बीजेपी गवर्मेंट के कंट्रेक्टर को रमर जी को तो शायद हमने चोटा सा एक अपने दुनिया को बताने के लिए एक रफ आइडिया लगाया है कि उस वक्त शुरूर में बोलते था 30 लाक पर तो एक सो तीस क्रोड से भी ज्यादा ज्यादा इंकम आ चुकी है जहां रियासी के अंदर अपने ठेकेदार बीजेपी गवर्मेंट के ठेकेदारों को तो आब आप बताईए कि कुछ चंद एक बीजेपी के और भी जो लोग हैं उनके अंदर मिले हुए थे आज मैंने देखा था कल की मीडिया कॉन्फरेंस में बहुत बड़े-बड़े लोगों की तालियां बचाई जा रही थी बहुत बड़े-बड़े लोगों का कहना किया जा रहा था मैं तो कहता हूं यह लोगों को गुमरा नहीं करना चाहिए इसके लिए सिर्फ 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 अगर संग्यान से हैं जितने में सेक्टरी इसके माइनिंग के हैं उन्होंने शाइद इसके उपर बड़ा अच्छा फैंसला लिया है अभी जब से को रेट आएगा तो हम तभी अपने अंदोलन कारियों को मैं रिक्वेस्ट करूंगा अपने आल पाठी सुचिंसे सरपैंजी से के वहां एक आयोजन किया जाए और उनको समानत किया जाए सभी अंदोलन कारियों को जो हमारे लिस्ट के अंदर रेजिस्टेशन नहीं करवा पाए और उनका नाम भी शूट गया है तो मैं उनको भी दिल की घराईयों से बहुत-बहुत बधाई देता हूं कि भाई यह चीज तो यह त उसका जुद नहीं कर पाया उसको नहीं सुलझा पाया तो मेरे खाले के मेरी तो रूक्वेस्ट है कि आल पार्टी एससिलिशन की अंदर रेफर कर देने चाहिए क्योंकि यह केस क्योंकि हर अकेला आदमी कुछ नहीं कर सकता है हर जब जन्ता जन्ता रोड में आएगी तो का भी हाक मिलेगा अगर जनता रोड हमारे साथ आएगी तो मैं अकेला शिर सेना का एक प्रेइडन मैं कहता हूँ मैं कोई ऐसा ऐसा डिवल्मेंट का जो काम हो जहां किसी का अगर जनता ने अगर हमारे पास परोच किया तो हम अंड़े नराध करके हम भी जई सार्ट करने वाले खirt करने तो ने बोला है कभी बोलकम अच्छे और जानकर officer है मैं उनकी जो उनका बात्चीत करने का और जो पब्ली को ट्रेट करने का मुझे बड़ा अच्छी कला लगी बहुत अच्छे officer हैं मारे SSP सार भी बहुत अच्छे हैं अभी तक है रहा हमारी उनके साथ मुलाकात नहीं हुई है उनको जेनी आने के बाद तो वो भी हम recently जब हम रियासी में जाएंगे तो उनके साथ मुलाकात करेंगे उनके उनके मैटर जो है बोबन स्मगलिंगर हमारी घराई से उनके साथ बात होगी बोबन स्मगलिंगर मैंने भी कुछ शोशल मीडिया वहाँ था वह एक्सरपेंट जिगंदर सिंग्जी है जो के वह अडवाईज देते हैं अडवाईज तो जिगंदर सिंग माईनी के खिलाफ बोलना बंद करो बंद करो रम्मन कमार बीजेवी कंटेक्टर कह रहे थे कि इसको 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 बहुत कीड़ा है कि कभी कावला सिंग को बताता है कभी सर्व सिंग को बताता है और कभी कावला सिंगी की उधर बताता है कि इदर बताता है तो आप खुद देख लीजिए बीजेपी की रियासी की क्या हालत है बीजेपी कम से कम तीन और चार ग्रूपों में बढ़ चुकी है और तेन चार गूपों में बटने का अलगा गूप है कोई भी बीजेपी का सीनियर प्रेडेंट जब प्रेडेंट जनरल सक्टरी जहां कोई भी नेता जो जीता हुआ नेता जो जो एक्स तरीक को शायद मेरे खाल आने थे सतर लीडर आने से सेंटर से तो शायद आ गये होंगे शुरू हो गये हैं और सारी कि जब जब एलेक्शन नहीं हुआ नहीं अगल किली मिला तब तक तो यहां कोई नहीं आया लेकिन आप न बड़े लोगों से वादे किये जाएंगे बड़े-बड़े मुकरि लाल के सपने दखाएं जाएंगे मैं उन लोगों से अपील करना चाहूंगा तो मुकेरी लाल के नाने देखें और जिख सर्णा के पास आएं और बिन किसी भी कोई भी किसी भी तरह का कोई परब्लम है बताये और जोइन करें और आने thrive ऐलेक्षिन में नहीं वाले लेक्षन में जो मैने एक बाट और सुना था हमारे opposition यह कह रहे थे कि इन्होंने अपनी madam को ही महिला प्रेजेंट बना रखा है शीव सेना का और अपनी भाहुरानी को बना रखा है मैं कहता हूँ बीजेपी अगर एक एक के दस-दस पोस्टें हो सकती एक पोस्ट के लिए तो हम भी दस-दस पोस्टें कर सकते हैं रियासी के अंदर मेरी महिलाओं से नवेदन हैं और सबी महिलाओं से जितनी भी महिला हैं वह आ सकती है कोई भी पद के लिए मैं अपना उनकी recommendation अपने मानिय श्री मनीशानी सर के पास भेज करके वहां पे से हम order की recommendation देंगे और मुझे मेध है के हर हालत में उनकी जितनी वे appointment हैं जिस बलाग में जो भी महिला आना चाहती आगे वो आ सकती है और हमें दिक्कत यह आती है कि महिला के ओपर लोग बहुत ज़्यादा अलग नजरिये से देखते हैं जिसके कारण क मुझे अपनी मजबूरी के कारण होते होगे कि मैडम जी को यह appointment देना पड़ा और हमारी बहुरानी को appointment देना पड़ा क्योंकि लोगों की जो नजरिया चंदेग लोगों का नजरिया है महिला के प्रती वफादारी से नहीं देखते हैं इसको देखते होगे मैं अगर कोई volunteer है जहां कोई देश भगत है जो महिला आना चाहती है मैं महिला के साथ साथ और भी कोई लीडर जूत का है किसी किसम का लोग आने चाहते हैं वो कभी भी आ सकते हैं हमारे यासी मुझे कभी भी काल कर सकते हैं मैं वहां मेटिंग रख सकते हैं उनका जैनी का भ्यान हम चलाए पर अगर यह जह अगर नहीं होगा और बीजेपी के जहांसे में यो लोग आगे किसी चंद एक चंद एक बैनिफिट्स के लालच में अगर आगे तो मुझे नहीं लगता है कि रियासिया कोई सोधार होगा फिर वही इस बार तो ठेके जितने थे बीजेपी के लिडरों ने ल चले जाइए अगर एमानदारी वफदारी से अगर कारेकरम करना है तो मैं हिद्देर से उनका स्वागत करता हूं चीफसाना के अंदर और अगर बाकी मैं इससे ज्यादा ना कहते हुए जो परिवारी परिवार के तरफ से हमारे पर जाम लगाया जाता है कि परिवार के तरफ से है मैंने उनका भी सारा दे दिया है आगे मैं महला प्रेजिडेंट संतोश कमारी से बोलेंगे कहेंगे कि अगर उनके पास कुछ विचार है तो महला प्रेजिडेंट संतोश कमारी सिब सेनावाला साथ ठाकरे रियासी से मैं एक मुद्दा माइनिका था माइनिक के बारे में हम महला ने सबने एक जुट होकर इनके साथ आल पार्टी के साथ पूरा साथ दिया अगर बहुत दूख हुआ कल जब इन्होंने प्रेस कां क्या कि इनके साथ कोई महला नहीं बैठी थी कोई महला नहीं चली थी कोई बीजे भी कई नाम ले लेते तभी भी हमें संदूस्ती हो जाती कि नहीं हमारा महलों का भी कोई जोगदान था मगर कुछ लोग ऐसे हैं खाली रोटियां सेकने के लिए बैठे होते हैं अपने मुद्ध उठाने के लिए बैठे होते हैं तो हमें बहुत अफसोस था इस बात का कि मैं सोचा एक बार मीडिया के सामने बोलूंगी क्यूंकि माइनिंग में एक बंदा खड़ा नहीं हुआ था आल पार्टी के सभी जैंस भी थे लेडिस भी थी बच्चे भी थे लड़के भी थे हमारे सादू संत्त भी थे सिपसेना के हर एक पार्टी का एक एक बंदा आया हुआ था मगर किसी ने किसी का नाम ने लिया अपने ही बीजेपी के अपने ही सरपैंचों के अपने ही के नाम लिए क्या कि वो अकेले ही माइनी का मुदा हासल कर लिया उन्होंने नहीं जी एनके का खुद ही हुआ है किसी के कहने पर नहीं हुआ मगर हम लोग ने आवाज उठाई आवाज हमारी पहुंची तो हमारा मुदा हासल हो गया मगर अभी कोई रेड आई नहीं हमारे पा ये बाकिवालों का भी नाम ले लेते सार कठे पाया, आल पाटी ने किया ये मगर किसी ने ये नाम नहीं लिया, उन्होंने बोला हमें ही किया, कुछ लोग ऐसे भी थे, बोलते हैं, इनके घर के ही पूरे अरायनिती में आगे हैं, किसी की हिम्मत है इस बात की, तो अपनी महल हो जाती है किशी के सामने खडे TO हो एक बार तब पता चले हमारे महला कहीं कदेओर हो सकती है तो बाकी मामानि वालों को तो तो में यहीं बोलतीлекं ने बहुत अच्छा किया जिन जिनों ने भी बोला आना बहुत अच्छा बोला नमस्ते, नमस्क्रार